How to fix
Samsung On 8,
auto rotate not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने डिवाइस में auto rotate screen problem solve कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों ऑटो रोटेट यहाँ पे काम नहीं कर रहा है, मान लीजिए दोस्तों आप यहाँ पे ऑटो रोटेट को ऑन करते हैं, ठीक है, ऑटो रोटेट को आप यहाँ पे ऑन करते हैं और उसके बाद भी दोस्तों आप यहाँ पे अपने मोबाइल को रोटेट करने की कोशिश कर रहे हैं, रोटेशन काम नहीं कर रहे।
Samsung Note 9, Samsung On 6, Samsung A8 Star, Samsung Galaxy J8, Samsung J6, Samsung J4, Samsung Galaxy A6, Samsung J7 Duo, Samsung J7 Prime 2, Samsung Galaxy S9, Samsung J2, Samsung On 7 Prime, Samsung A8 Plus,
अगर दोस्तों ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम है आपके डिवाइस में तो आप दोस्तों इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसका सॉल्यूशन बताऊंगा, उसके बाद जाके दोस्तों आपका जो यहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है फिक्स हो जाएगा, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं।
Samsung Note 8, Samsung J7 Next, Samsung Galaxy On Max, Samsung J5 Pro, Samsung J7 Pro, Samsung Z4, Samsung Galaxy S8, Samsung C7 Pro, Samsung J2s, Samsung J1,
चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर ऑटो रोटेट काम नहीं कर रहे तो आप अपने डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कीजिए एंड देन अपना सेटिंग को दोबारा से इनेबल करके देखिए, ठीक है।
Samsung A7, Samsung A5, Samsung C9 Pro, Samsung Galaxy On Next, Samsung Galaxy On 8, Samsung J5 Prime,
इनेबल करके देखिए, अगर आपका ऑटो रोटेट काम कर जाते हैं तो ठीक है। अगर रिस्टार्ट करने के बाद भी दोस्तों अगर सेम प्रॉब्लम है तो आपको दोस्तों नेक्स्ट सॉल्यूशन करना होगा। तो नेक्स्ट सॉल्यूशन पे दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है,
Samsung J7 Prime, Samsung Z2,
तो आप दोस्तों अपने रिसेंट बटन पे क्लिक करें।
Samsung Note 7,
रिसेंट बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों जितने भी आपके एप्लीकेशंस ऑन है उनको आप क्लोज़ कीजिए, क्योंकि दोस्तों कभी कभार क्या होता है हमारे डिवाइस में जो जायरो होते हैं वो लॉक हो जाते हैं, ठीक है, तो उसके वजह से दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम आते हैं।
Samsung Note 7, Samsung Galaxy On 7 Pro, Samsung Galaxy On 5 Pro, Samsung S7 Active, Samsung J3 Pro,
तो आप अपने रिसेंट ऐप्स को ऑफ कर दीजिए, ठीक है, सारे के सारे रिसेंट ऐप क्लोज़ कीजिए।
Samsung S7 Edge, Samsung S7,
क्लोज़ करने के बाद दोस्तों दोबारा से रीचेक करके देखिए कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है।
Samsung A9 Pro,
अगर सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर उसके बाद भी दोस्तों प्रॉब्लम आ रहा है तो आप जाइए दोस्तों अपने मोबाइल के सेटिंग पे,
Samsung Note 5, Samsung A9, Samsung Galaxy J3.
स्क्रॉल डाउन करते हुए दोस्तों जाइए जनरल मैनेजमेंट के ऑप्शन पर and then reset option select कीजिए और रीसेट ऑल सेटिंग पर जाके रीसेट सेटिंग पर क्लिक कीजिए। अपना पैटर्न यहाँ पे भर दीजिए, पैटर्न पासवर्ड जो भी आपने सेट किया हुआ है स्क्रीन लॉक पे, उसको ऐड करने के बाद सारे सेटिंग रीसेट हो जाएगा। तो अभी दोस्तों आपको क्या करना है, ऑन कीजिए अपना पोर्ट्रेट मोड को, यानी कि ऑटो रोटेट। ऑन करने के बाद दोस्तों दोबारा से चेक करके देखिए, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम, ठीक है। बाय एनी चांस अगर दोबारा से प्रॉब्लम आ जाते तो सिंपली जाइए सॉफ्टवेयर अपडेट में, जाके सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लीजिए। जैसे ही दोस्तों आपका सॉफ्टवेयर अपडेट होगा आपका प्रॉब्लम भी उसी वक्त फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप ऑटो रोटेट के इस प्रॉब्लम को यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.